दोस्तों एक बार फिर आपका स्वागत है आपके अपने चैनल YOUR INTRADAY COACH में। दोस्तों आज 28 जनवरी है 2023 और एक तारीख को, 1 फरवरी को बजट आने वाला है। तो दोस्तों बजट की बात कर लेते हैं कि बजट में हम क्या STRATEGY बना सकते हैं। मैं आपको दो STRATEGY बता रहा हूं, आप दोनों में से कोई भी अप्लाई कर सकते हो और उसमें आपको क्या बेनिफिट हो सकता है वो देखते हैं। चलिए चार्ट के ऊपर चलते हैं और समझने की कोशिश करते हैं कि पिछले दो सालों में 2021 में और 2022 में बजट के दिन मार्केट ने कैसा परफॉर्म किया। दोस्तों ये निफ्टी बैंक का चार्ट है, ये भी निफ्टी बैंक का चार्ट है। ये जो दिन है, आप यहाँ पर मैं कर्सर रख रहा हूँ, ये 1 फरवरी 2021 को है और यहाँ पर जो हम कर्सर रख रहे हैं ये 1 फरवरी 2022 है। अगर आप ध्यान से देखेंगे तो इस दिन 2021 में मार्केट ओपनिंग से बहुत अच्छा मूव किया और ये लगभग लगभग 2300 पॉइंट का मूवमेंट हुआ था 2021 में। और जिस दिन इस दिन की बात करें तो इस दिन भी मार्केट में मूवमेंट अच्छा हुआ। देखते हैं कि मूवमेंट कहाँ तक हुआ। इस दिन मार्केट 38,400 पर खुला, ओपन हुआ, लो बनाया 37,700 का और 38,800 पे बंद हुआ। लगभग 1000 पॉइंट का मूवमेंट इस दिन हुआ। यानी 2022 में मार्केट में जो मूवमेंट हुआ वो लगभग लगभग 1000 पॉइंट का मूवमेंट हुआ। तो अगर हम इससे अंदाजा लगाएं तो बैंक निफ्टी में 1500 से 2000 पॉइंट का मूवमेंट होता है, यानी जीरो से लेके 1500 पॉइंट और 1500 पॉइंट से लेके 2000 तक का मूवमेंट होता है। एक रफली आइडिया हम लगाएं तो 2000 पॉइंट तक का मूवमेंट 1 फरवरी को बजट वाले दिन मार्केट में होता है। तो हमें कोई एक ऐसी STRATEGY बनाना है कि अगर मार्केट में मूवमेंट आए, चाहे 1000 पॉइंट का मूवमेंट आए, चाहे 1500 पॉइंट का मूवमेंट आए, चाहे 2000 पॉइंट का मूवमेंट आए, किसी भी डायरेक्शन में मूवमेंट आए, हमको नहीं पता मार्केट ऊपर जाकर बंद होगा, मार्केट नीचे जाकर बंद होगा, लेकिन किसी भी डायरेक्शन में अगर बैंक निफ्टी 2000 पॉइंट मूव करती है तो हम क्या प्रॉफिट में निकल सकते हैं।
और निकलेंगे प्रॉफिट में तो कैसे निकलेंगे। चलिए मैं आपको दो STRATEGY बताता हूँ, एक जिनके पास अमाउंट कम है उनके लिए बताता हूँ और एक जिनके पास अमाउंट थोड़ा सा है, ज़्यादा है, उनके लिए मैं आपको STRATEGY बताता हूँ। तो ये बात तो क्लियर हो गई कि मार्केट में मूवमेंट आएगा, चाहे हज़ार पॉइंट का मूवमेंट आए, चाहे पंद्रह सौ पॉइंट का मूवमेंट आए, चाहे दो हज़ार पॉइंट का मूवमेंट आए, चाहे अपवर्ड डायरेक्शन में मूवमेंट आए, चाहे डाउनवर्ड डायरेक्शन में मूवमेंट आए, हम क्या ट्रेड ले सकते हैं और कैसे ट्रेड लेंगे उसको मैं आपको बताने की कोशिश करता हूँ। एक चीज़ और ध्यान रखिए कि मार्केट में हमेशा जिस दिन बजट होता है, अभी तक जो था वो ये था कि मार्केट में बजट वाले दिन मार्केट पॉजिटिव ओपन होता है, थोड़ा सा पॉजिटिव ओपन होता है। तो हम इस STRATEGY को दो तरह से बना सकते हैं। कैसे बना सकते हैं, चलिए चार्ट के ऊपर समझने की कोशिश करते हैं। इसको सिंगल चार्ट कर लेते हैं और इसको हम पंद्रह मिनट का चार्ट कर लेते हैं। ठीक है, तो पहले तो ये देखते हैं कि पिछले साल 2022 में एक फरवरी को क्या हुआ। हम इसमें एक फरवरी 2022 को चलते हैं। ये एक फरवरी 2022 का चार्ट आ गया सामने। ये एक फरवरी 2022 का चार्ट है। पिछले दिन की क्लोजिंग क्या थी, अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो पिछले दिन की क्लोजिंग आपको दिखाएगा। मैं आपको आ, अंदर बना देता हूँ गोला टाइप का। आपको यहाँ पर देखिए कि मार्केट में क्या हुआ। जो क्लोजिंग थी वो सैंतीस हज़ार नौ सौ सत्तावन की थी, लगभग अड़तीस हज़ार की, और जो ओपनिंग हुई वो अड़तीस हज़ार चार सौ साठ की थी। मतलब लगभग लगभग 500 पॉइंट बैंक निफ्टी ओपन हुआ ऊपर। 500 point, 500 point bank Nifty positive open हुआ। 2021 की बात कर लेते हैं कि 2021 में क्या हुआ। हम चलते हैं 2021 पर। फरवरी 2022, फरवरी 2021 एक तारीख ओपन करते हैं चार्ट। ये है फरवरी 2021 को एक तारीख का चार्ट। उसके पहले की जो क्लोजिंग थी वो थी तीस हज़ार छः सौ बारह और ओपन हुआ इकतीस तारीख को तीस हज़ार नौ सौ छिहत्तर पर। यहाँ पर आप देखिए इस दिन की क्लोजिंग जो थी उनतीस जनवरी की पंद्रह पंद्रह पर, उनतीस जनवरी को क्लोज हुआ था तीस हज़ार छः सौ बारह पर और एक फरवरी को तीस हज़ार नौ सौ छिहत्तर, लगभग लगभग 300 पॉइंट का पॉजिटिव ओपनिंग हुई थी। तो 300 पॉइंट की और पॉजिटिव ओपनिंग हुई थी ये। तो इससे ये पता चलता है कि मार्केट जो है बजट वाले दिन पॉजिटिव ओपन होता है। तो इसका बेनिफिट हम लोग कैसे ले सकते हैं, अभी हम लोग राइट टाइम वाले चार्ट पर चलते हैं। आज जो तारीख है वो 2023 है, इसको कैंसिल कर देते हैं और हम लोग अपने आज की चार्ट पे आ जाते हैं, या यहाँ से हम डेट चेंज कर देते हैं 21, 22 और 2023 जनवरी। आज है 28 जनवरी, यहाँ आ गए हम लोग। और अब देखते हैं कि मार्केट में हम लोग क्या कर सकते हैं। देखिए आज तो है 28 तारीख, आज है 28 तारीख, 29 30 सैटरडे संडे है, 31 तारीख को, 30 तारीख को मंडे है और 31 तारीख को ट्यूसडे है। तो आपको करना क्या है, बड़े ध्यान से समझिए। यानी 31 तारीख को तीन बज के पंद्रह मिनट पे ये मार्केट की जैसे क्लोज हुई, सपोज करिए कि ये जो दिन है वो थर्टी फर्स्ट जनवरी है, आज थर्टी फर्स्ट जनवरी है, ये हम मानकर चलते हैं। और आज मार्केट ने यहाँ पर क्लोजिंग दी है, तो तीन बज के पंद्रह मिनट पर या तीन बज के बीस मिनट पर जिनके पास कम पैसा है वो अपना यहाँ पर एक STRATEGY बना सकते हैं। क्या मार्केट कहाँ बंद हुआ, तीस हज़ार तीन सौ पैंसठ पे बंद हुआ, यानी इसको अगर हम राउंड अप करें तो तीस हज़ार, सॉरी, फोर्टी थाउजेंड फोर हंड्रेड। तो आप क्या कर सकते हैं, forty thousand four hundred, forty thousand four hundred की कॉल और पुट बाई करके चल सकते हैं। अगले दिन मार्केट अगर 400-500 पॉइंट गैप अप ओपन होता है तो गैप अप ओपन हो या गैप डाउन ओपन हो, आप तुरंत प्रॉफिट बुक कर सकते हैं नौ बजकर बीस मिनट पे। इस बात की संभावना है कि मार्केट फ्लैट खुलने की बजाय या तो 400-500 पॉइंट गैप अप खुलेगा या 400-500 पॉइंट गैप डाउन खुलेगा। तो जो 400-500 पॉइंट का आपको गैप अप या गैप डाउन का प्रॉफिट मिलेगा वो आप तुरंत बुक कर सकते हैं। सुबह मार्केट ओपन होने के बाद 9:15 पे 9:20 के बीच में आप इस प्रॉफिट को बुक कर सकते हैं, क्योंकि बजट वाले दिन कम से कम बैंक निफ्टी एक परसेंट पौन परसेंट बढ़कर या गिरकर खुलता ही है। तो पहला तो आप ये प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। दूसरा strategy number one, strategy number one क्या है, आपको क्या करना है, मान के चलो कि मार्केट की ओपनिंग हम 1 फरवरी को आ गए और 1 फरवरी को मार्केट जो है वो ओपन होता है, जैसे अभी तीस हज़ार चार सौ तीन सौ पैंसठ पे बंद है, मान के चलो कि मार्केट 41,000 पर ओपन होता है। कहाँ पर मार्केट ओपन हो रहा है, 41,000 पे ओपन हो रहा है, यानी कि नौ बजकर बीस मिनट पर मार्केट जो है वो 41,000 पर है। आपको क्या करना है, 41,000 की कॉल और 41,000 की पुट, इन दोनों को बाई करना है। अब एक चीज़ और समझ लीजिए, 2021 में 1 फरवरी को मंडे था, 2022 में 1 फरवरी को ट्यूसडे था और 2023 में 1 फरवरी को वेडनेसडे है। तो और एक्सपायरी कब होती है? थर्सडे को। तो मंडे में तो कुछ प्रीमियम बचा रह गया था, ट्यूसडे वाले दिन भी कुछ प्रीमियम बचा रह गया था, लेकिन वेडनेसडे वाले दिन पॉसिबिलिटी है कि मार्केट में जो अभी बढ़ा हुआ प्रीमियम मिल रहा है, मार्केट क्लोज होते होते इसका प्रीमियम लगभग ख़त्म हो जाएगा। इसलिए आपको बड़े ध्यान से समझना है, जब भी प्रॉफिट मिले आपको लेकर निकल जाना है। क्या करना है, 41,000 का कॉल और पुट बाई करना है नौ बजकर बीस मिनट पे। जब भी आपको प्रॉफिट मिलता है, ठीक ठाक प्रॉफिट मिलता है, आपको लेके निकल जाना है। यानी मार्केट में बजट के दौरान भी मूवमेंट आता है। बजट के दौरान मार्केट 500 से 800 पॉइंट ऊपर जाएगा, फिर 500 से 800 पॉइंट नीचे जाएगा, यानी मार्केट अप डाउन करेगा। अप डाउन करने पर अगर 500 से 800 पॉइंट का 800 पॉइंट का भी मूवमेंट हो जाता है, तो मेरी आपको सलाह रहेगी कि जो लोग 41,000 पे, अगर मान लो नौ बज के बीस मिनट पे मार्केट है और 41,000 की कॉल और पुट बाई करते हैं, 1000 पॉइंट, 800 पॉइंट, इस इतना मूवमेंट होने के बाद, इतना मूवमेंट का मतलब है मार्केट 41,000 पर है, या तो 41,800 के आसपास आ जाए, या यहाँ से 800 पॉइंट गिर जाए, 40,200 पे आ जाए। बिना लालच किए इस रेट पे आते ही साथ आप लोग प्रॉफिट बुक करें और मार्केट से दूर हटके बैठ जाएं। ये काम आप कर सकते हैं। ये STRATEGY नंबर 1 है। इसमें आपको प्रॉफिट मिलने की पॉसिबिलिटी है क्योंकि मार्केट में मूवमेंट आना ही आना है। तो आपको हमने दो तरीके बताए। पहला तो ये बताया कि आप 31 जनवरी को, 31 जनवरी को आप क्या कर सकते हो, तीन बज के पंद्रह मिनट पे जहां पर मार्केट है, मान के चलो उस दिन मार्केट 40,500 पर है, तो 40,500 पे है, तो 40,500 की कॉल और 40,500 की पुट लेकर जाइए 1 फरवरी के लिए। 1 फरवरी को मार्केट क्या होगा, या तो गैप अप खुलेगा या गैप डाउन खुलेगा। कम से कम 500 पॉइंट, 300 से 500 पॉइंट, हमारा याद रखिएगा, आप इस वीडियो को बजट के बाद भी देखिएगा, 300 से 500 पॉइंट का गैप अप या गैप डाउन खुलेगा। प्रीमियम हाई है, तो प्रीमियम में चेंज आएगा, लेकिन प्रीमियम गिरेगा नहीं। नौ बज के बीस मिनट के आसपास प्रीमियम गिरेगा नहीं, इसलिए एक साइड का प्रीमियम तो बढ़ जाएगा, दूसरे साइड का प्रीमियम गिरेगा नहीं, उतनी तेजी से नहीं गिरेगा जितना आम दिनों में गिरता है। इसका मतलब क्या हुआ कि अगर मार्केट गैप अप खुलता है तो आपको कॉल का प्रीमियम तो बढ़ जाएगा, लेकिन पुट का प्रीमियम कॉल के प्रीमियम के कंपैरिजन में कम गिरेगा। अगर मार्केट गैप डाउन खुलता है तो पुट का प्रीमियम जो है वो बढ़ जाएगा और कॉल का प्रीमियम उतनी तेजी से गिरेगा नहीं। तो आपको इन दोनों के डिफरेंस का प्रॉफिट मिल जाएगा। नौ बज के बीस मिनट पे आप वो प्रॉफिट मार्केट खुलने के बाद बुक कर सकते हैं। पहली STRATEGY. दूसरी STRATEGY, जब नौ बज के बीस मिनट की बात हुई, मान के चलो मार्केट 41,000 पे, तो आप कॉल और पुट को बाई करेंगे। 800 पॉइंट का मूवमेंट या 1000 पॉइंट का मूवमेंट बजट के दौरान आपको जैसे ही मिलेगा, या जब भी आपको 800 से 1000 पॉइंट का मूवमेंट मिले एक घंटे के अंदर, डेढ़ घंटे के अंदर, दो घंटे के अंदर, उस समय आप इस प्रॉफिट को बुक कर लेंगे। तो ये दो STRATEGY हमने आपको बताई है, इसमें आपको प्रॉफिट मिलने की संभावना बहुत ज़्यादा है। और अमाउंट कितना लगेगा वो भी मैं आपको बता देता हूँ। अमाउंट कितना लगेगा, चलिए मैं चलता हूँ इधर। बैंक निफ्टी का चार्ट ओपन कर लिया, 2 फरवरी का हमने एक्सपायरी लगा ली, ऑप्शन ले लिया और ऑप्शन में हमको क्या करना है, 2 फरवरी में जैसे मार्केट आज की डेट की हम बात कर रहे हैं 40,400 के आसपास चल रहा है, इसका हमको कॉल भी बाई करना है। 2 फरवरी को ये प्रीमियम गिर चुका होगा, क्योंकि सोमवार निकल गया होगा, मंगलवार निकल गया होगा और बुधवार को 1 फरवरी है, तो मंगलवार तक इस का प्रीमियम घर गिर गया होगा, लगभग लगभग 400-500 रुपये के आसपास होगा। तो जब आप इसका एक लॉट बाई करेंगे और इसका एक लॉट बाई करेंगे तो आपका प्रीमियम जो है वो अभी लग रहा है 28,000। देखिए अभी इसका प्रीमियम कितना लग रहा है, 28,000 का प्रीमियम लग रहा है, लेकिन उस समय ये प्रीमियम घट के 20,000 से 22,000 रुपये के आसपास आपका प्रीमियम लगेगा। और एक दिन पहले आप लेके जाएंगे तब भी लगभग लगभग इतना प्रीमियम आपको लग मिलेगा। और जैसे ही मार्केट में मूवमेंट आएगा तो आप इस प्रॉफिट को बुक कर लेंगे। ठीक है, अब मैं वो STRATEGY बताने जा रहा हूं जिस STRATEGY में लॉस की संभावना ना के बराबर है, मार्केट में मूवमेंट कितना भी हो जाए। अब देखिए, मान के चलो कि आज फर्स्ट फरवरी है, फर्स्ट फरवरी है और टाइम हुआ है नौ बजकर बीस मिनट।
और मार्केट कहाँ पर है, नौ बज के बीस मिनट पे मार्केट है चालीस हज़ार चार सौ पे। उस दिन एक फरवरी को मार्केट इकतालीस हज़ार पे हो सकता है, इकतालीस हज़ार पाँच सौ पे हो सकता है, बयालीस हज़ार पे हो सकता है, गिरेगा तो उनतालीस हज़ार पे हो सकता है, उनतालीस पाँच सौ पे। मान के चलो कि नौ बज के बीस मिनट पे जहां पर भी मार्केट है वहां की कॉल और पुट हमको बाई करना है। क्लियर हो गई बात। अब बाई किया तो हमको ये चीज़ दिखाई दे रही है बाई करने के बाद कि मार्केट अगर इकतालीस पाँच सौ, चालीस चार सौ के आसपास हम ले रहे हैं, हज़ार पॉइंट से ऊपर का मूवमेंट देगा, जितना मूवमेंट देगा उतना बड़ा हमको प्रॉफिट मिल सकता है, जितना बड़ा मूवमेंट देगा उतना हमको प्रॉफिट मिल सकता है। लेकिन अगर मूवमेंट नहीं हुआ, मार्केट वहीं रहा, वैसे पॉसिबिलिटी ऐसी होती नहीं है, मूवमेंट होता जरूर है, लेकिन मान के चलो कि नहीं हुआ तो आपको ये लॉस है जो मैक्सिमम वो है अट्ठाईस हज़ार रुपये का। हम चाहते हैं कि ये लॉस हम ना दें, तो हम क्या कर सकते हैं, हम ये मान के चलते हैं कि मार्केट में पंद्रह सौ पॉइंट का मूवमेंट हो सकता है, तो हम क्या करेंगे, इसमें पंद्रह सौ जोड़ देंगे कॉल में और पुट में पंद्रह सौ घटा देंगे। तो अगर हम चालीस चार सौ में पंद्रह सौ जोड़ते हैं तो कितना हो जाएगा, इकतालीस नौ सौ, और चालीस चार सौ में से पंद्रह सौ अगर हम घटा दें तो उनतालीस नौ सौ, ठीक है ना। तो ये हमको मिला 41,900 और 39,900। कैसे मिला, हमने देखा कि मार्केट है नौ बीस पे चालीस चार सौ, तो चालीस चार सौ की कॉल भी बाई कर ली, चालीस चार सौ की हमने पुट भी बाई कर ली, फिर चालीस चार सौ में पंद्रह सौ जोड़ा और चालीस चार सौ में से पंद्रह सौ घटाया। हम ये मान के चल रहे हैं कि पंद्रह सौ पॉइंट का मूवमेंट आ सकता है, तो पंद्रह सौ ऐड करने पे ये हो गया 41,900 और पंद्रह सौ सब्ट्रैक्ट करने पे हो गया 39,900। इसका कॉल और इसका पुट एक एक लॉट हम सेल कर देते हैं, एक एक लॉट हम सेल कर देते हैं। फिर हम देखते हैं कि ये जो लॉस है वो कितना कम हुआ। तो चलिए ऑप्शन के चार्ट पर चलते हैं। क्या करना है, इकतालीस नौ सौ की कॉल, इकतालीस नौ सौ की कॉल को हम एक लॉट सेल कर देते हैं और उनतालीस नौ सौ की कॉल को भी हम एक लॉट सेल कर देते हैं। नहीं, उनतालीस नौ सौ नहीं, पंद्रह सौ घटाने पे अड़तीस नौ सौ आएगा। इसको मैं अड़तीस नौ सौ कर दूं पहले, अड़तीस नौ सौ, अड़तीस नौ सौ की एक पुट भी हमने सेल कर दी। इससे हमको बेनिफिट क्या हुआ, हमको बेनिफिट ये हुआ कि अब हमारा लॉस जो था अट्ठाईस हज़ार का वो इक्कीस हज़ार का लॉस रह गया। और फायदा दूसरा क्या हुआ, मार्केट कहीं पर भी जाए हमको हर हाल में पंद्रह हज़ार रुपये का प्रॉफिट हो सकता है, लेकिन लॉस हमारा अभी भी इक्कीस हज़ार नौ सौ चौदह का है। अब मान के चलो मार्केट में दो हज़ार का भी मूवमेंट आता है, तो अगर दो हज़ार पॉइंट का मूवमेंट आएगा तो हम क्या करेंगे, तो हम ये करेंगे कि जो इकतालीस चार सौ था इसमें दो हज़ार पॉइंट जोड़ दो और चालीस चार सौ में से दो हज़ार पॉइंट घटा दो। इस चालीस हज़ार चार सौ में दो हज़ार जोड़ेंगे तो हो जाएगा बयालीस हज़ार चार सौ और चालीस चार सौ में से दो हज़ार पॉइंट हम सब्ट्रैक्ट करेंगे तो ये हो जाएगा अड़तीस चार सौ। हम क्या करते हैं, इसकी भी एक लॉट कॉल और एक लॉट पुट सेल कर देते हैं। एक लॉट कॉल एक लॉट पुट सेल कर देते हैं। हमारा टारगेट क्या है? हमारा टारगेट ये है कि हमको लॉस नहीं देना है, क्योंकि अगर मार्केट में मूवमेंट नहीं आया तो ये लॉस हमें लग सकता है। हम लॉस नहीं देना चाहते हैं, लॉस को कम करना चाहते हैं। तो देखिए क्या अगर हम बयालीस चार सौ और अड़तीस चार सौ की एक एक लॉट सेल करते हैं तो क्या ये लॉस हमारा कम होता है कि नहीं होता है? चलिए देखते हैं। इकतालीस, बयालीस चार सौ और बयालीस चार सौ की पहले हम कॉल सेल कर देते हैं। बयालीस चार सौ की कॉल सेल कर देते हैं। यहाँ पे कॉल ली हमने और एक लॉट सेल कर दी। और अड़तीस चार सौ की पुट, अभी अड़तीस चार सौ का डाटा अवेलेबल नहीं है, अड़तीस पाँच सौ की एक पुट हम सेल कर देते हैं। अब हमको क्या दिख रहा है? हमको ये दिख रहा है कि हमारा जो लॉस था, हमारा जो लॉस था वो घट के कितना हो गया, उन्नीस हज़ार आठ सौ छियानवे हो गया। और मार्केट जो है, अब अगर मान के चलो ये क्या आ रहा है उनतालीस छः सौ, अगर मार्केट चालीस चार सौ पे है उनतालीस छः सौ, यानी कि मार्केट आठ सौ पॉइंट ऊपर या नीचे कहीं पर भी बंद हो जाए, हमको हर हाल में प्रॉफिट होगा। 800 पॉइंट के ऊपर से लेके और सैंतीस सात सौ तक, यानी चालीस चार सौ है सैंतीस सात सौ, लगभग लगभग तीन हजार पॉइंट। अगर मार्केट तीन हजार पॉइंट भी ऊपर नीचे होता है तब भी हम प्रॉफिट में आएंगे। लेकिन, लेकिन अगर हम बात करें कि मार्केट में मूवमेंट 800 पॉइंट के अंदर हुआ तो क्या होगा, तो ये हमारा लॉस अभी भी हो सकता है, ये वाला लॉस अभी भी हो सकता है, क्योंकि ये तो हमें पिछले सालों को देखने से पता चल गया कि मार्केट में मूवमेंट आता है। हज़ार पॉइंट का मूवमेंट आ सकता है, पंद्रह सौ पॉइंट का मूवमेंट आ सकता है, दो हज़ार पॉइंट का मूवमेंट आ सकता है, और सबसे बड़ा मूवमेंट जो अभी तक आया है वो तेईस सौ पॉइंट का मूवमेंट आया है। तो अगर चालीस चार सौ में तुम तेईस सौ जोड़ दो, चालीस चार सौ में तेईस सौ जोड़ दो तो कितना हो जाएगा, ऐड करके देखो, चालीस चार सौ में अगर हम ट्वेंटी थ्री हंड्रेड, अगर हम कहते हैं बड़ा अच्छा मूवमेंट आता है, जोड़ दें तो बयालीस सात सौ आ रहा है, यानी कि बयालीस सात सौ कहाँ है, बयालीस सात सौ ये है। अगर तेईस सौ पॉइंट का मूवमेंट भी आएगा तो भी आपको साढ़े ग्यारह हजार रुपये एक लॉट में प्रॉफिट होगा। ऐसे अगर नीचे भी अगर तेईस सौ पॉइंट गिर गया तब भी हमको साढ़े सत्रह के अठारह हजार रुपये के आसपास का प्रॉफिट होना ही होना है। लेकिन समस्या वही बनी हुई है कि अगर मार्केट यहाँ गिर गया तो लॉस कितना होगा। देखिए लॉस हमने लगभग खत्म कर दिया। आपको ये जो ब्लू लाइन दिख रही है ना, ये ब्लू लाइन, ये ब्लू लाइन जो है वो उस दिन का पर्टिकुलर लॉस बता रही है। तो अगर हम इस पर कर्सर रख रहे हैं तो ब्लू लाइन हमें अड़तीस रुपए का लॉस दिखा रही है, सिर्फ अड़तीस रुपए का, यानी अड़तीस रुपए का लॉस आपको लग सकता है सिर्फ। और आपका मार्जिन कितना लगवा लग रहा है, लगभग लगभग एक लाख साठ हजार। तो ये STRATEGY आप बनाकर चल सकते हैं किस दिन, जिस दिन मार्केट बजट होगा उस दिन। क्या करना है आपको, मैं एक बार फिर से समझा दूं। चालीस हजार चार सौ की पे मान के चलो नौ बज के बीस मिनट पे मार्केट है, तो इसकी कॉल बाई करना है और पुट बाई करना है। फिर यहां से पंद्रह सौ पॉइंट दूर, पंद्रह सौ पॉइंट दूर और पंद्रह सौ पॉइंट दूर ऊपर की तरफ कॉल बाई कर, कॉल सेल करना है, नीचे की तरफ पुट सेल करना है। और एक दो हज़ार पॉइंट दूर की कॉल और दो हज़ार पॉइंट दूर की पुट, इन सबको सेल करना है। चालीस चार सौ से पंद्रह सौ पॉइंट दूर इकतालीस नौ सौ हो गया। चालीस चार सौ से पंद्रह सौ पॉइंट दूर नीचे की साइड उन अड़तीस नौ सौ हो गया। इन दोनों पुट को सेल करना है। चालीस चार सौ से प्लस पंद्रह सौ प्लस दो हज़ार की बात करें तो कॉल दो हज़ार की, चालीस चार सौ में दो हज़ार जोड़ोगे बयालीस चार सौ आएगी, बयालीस चार सौ की कॉल सेल करना है और चालीस चार सौ से दो हज़ार घटाओगे तो अड़तीस चार सौ आ रहा है, लेकिन अड़तीस चार सौ की कॉल अभी पुट अभी अवेलेबल नहीं है तो हमने अड़तीस पाँच सौ डाल दिया। अड़तीस पाँच सौ की पुट को आप सेल करके चल सकते हो। क्लियर हो गई बात। अब बात आती है लॉस की, तो हमने आपको बताया कि लॉस होना नहीं है। यहाँ पर आपको अभी जरूर दिखा रहा है, लेकिन जब आप दो एक फरवरी की बात करोगे तो एक फरवरी को ये ब्लू लाइन जो है वो दिखाता है कि अगर मार्केट वहाँ रहा तो क्या आपका प्रॉफिट लॉस होगा। फिर भी हम इस लॉस को और कम करना चाहें और ये प्रॉफिट जो है उन्नीस हज़ार इसको बढ़ाना चाहें तो क्या हो सकता है। तो आप देखिए अभी आपको क्या दिख रहा है, ब्रेक इवन जो है वो अभी सैंतीस हज़ार सात सौ से लेके तैंतालीस हज़ार एक सौ छियानवे तक है, यानी यहाँ तक आपको लॉस नहीं लग सकता है। अब आप एक काम कर सकते हैं, अगर आप चाहते हो कि ये जो लॉस दिख रहा है वो भी कम हो जाए और प्रॉफिट बढ़ जाए, तो जो हमने सेल वाली लॉट ली है इसको आप डबल कर सकते हो। एक लॉट लिया था, प्लस कर दिया, बढ़ गया। एक लॉट लिया था, प्लस कर दिया, बढ़ गया। इधर भी हमने एक लॉस लिया, एक लॉट लिया था, प्लस किया, दो लॉट कर दिए, बढ़ गया। और इधर भी हमने एक लॉट लिया था, दो लॉट कर दिए, बढ़ गया। अब आप देखिए लॉस बिल्कुल खत्म हो गया, यहाँ पर, यहाँ पर लॉस बिल्कुल खत्म हो गया और प्रॉफिट बढ़ के तीस हजार नौ सौ इक्यावन हो गया।
ठीक है, प्रॉफिट बढ़ के तीस हज़ार नौ सौ इक्यावन हो गया। और मार्केट में कहीं पर भी जाए मार्केट अड़तालीस हज़ार दो सौ इक्कीस तब भी प्रॉफिट होगा, बयालीस हज़ार छः सौ। अब आप यहाँ से गौर करो, चालीस हज़ार चार सौ से कितने पॉइंट दूर है? चालीस हज़ार चार सौ से ये बाईस सौ पॉइंट दूर है और ये भी बाईस सौ पॉइंट दूर है, यानी कि बाईस सौ पॉइंट दूर जाने पर भी आपको प्रॉफिट मिलेगा। और चालीस हज़ार छः सौ की बात करो, यानी चालीस हज़ार चार सौ है, चालीस हज़ार छः सौ, अगर दो सौ पॉइंट का भी मूवमेंट आया तो भी आपको प्रॉफिट मिलेगा। मतलब ये तो पक्की बात है कि 200 पॉइंट एकदम एक्यूरेट जहां पर मार्केट खुला वहीं पे तो बंद होगा नहीं, 200-250 पॉइंट ऊपर या नीचे जाकर बंद होगा तब भी आपको प्रॉफिट मिलेगा, 100 पॉइंट ऊपर नीचे जाकर बंद होगा तब भी आपको प्रॉफिट मिलेगा, और 2200 पॉइंट तक भी ऊपर नीचे जाकर बंद होगा तो भी आपको पॉइंट प्रॉफिट मिलेगा। यानी सीधी सी बात ये समझ लीजिए कि अगर 200 पॉइंट के ऊपर मार्केट जैसे जैसे बढ़ता चला जाएगा आपका प्रॉफिट भी बढ़ता चला जाएगा। यहाँ पे जैसे जाएगा ऊपर प्रॉफिट बढ़ता चला जाएगा। मैक्सिमम प्रॉफिट आपको तीस हज़ार नौ सौ यानी इकतीस हज़ार के आसपास होगा, और, और ऊपर बढ़ेगा तो भी लगभग आपको पच्चीस हज़ार से इकतीस हज़ार के बीच में प्रॉफिट आपको मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि मार्केट को हिलना ही हिलना है। ऐसा नहीं है कि मार्केट वहीं पर जाकर क्लोज हो जाए, कम से कम 300 पॉइंट 400 पॉइंट ऊपर या 300-400 पॉइंट नीचे, 500 पॉइंट ऊपर नीचे, 1000 पॉइंट ऊपर नीचे, 1500 पॉइंट ऊपर नीचे, 2000 पॉइंट ऊपर नीचे, 2200 पॉइंट ऊपर नीचे भी होगा तब भी आप मिला, कुल मिलाकर प्रॉफिट में निकलेंगे। लॉस आपका कब शुरू होगा? जब आपका साढ़े बाईस सौ पॉइंट के ऊपर मार्केट का मूवमेंट आएगा तब लॉस शुरू होगा, और इतने बड़े मूवमेंट की पॉसिबिलिटी नहीं है। दो हज़ार बाईस सौ पॉइंट तक तो मार्केट की मूवमेंट की पॉसिबिलिटी है, यानी उस दिन मार्केट का मूवमेंट 2000 पॉइंट तक के आसपास हुआ, 1500 पॉइंट के आसपास हुआ, 1000 पॉइंट के आसपास हुआ, तब भी आपको प्रॉफिट मिलेगा। तो दोस्तों ये थी STRATEGY. इसको समझने के लिए आप दो बार वीडियो देखिए, तीन बार वीडियो देखिए, STRATEGY बनाइए, बास्केट ऑर्डर बना के रख दीजिए। नौ बज के बीस मिनट पे आप मार्केट में एंट्री ले सकते हो। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो मेरा ये TELEGRAM CHANNEL है जिसमें मैंने आप लोगों को, अ, डेली कुछ ना कुछ डालता रहता हूँ। और देखिए ये सेबी की स्टडी है, सेबी ने ये स्टडी की है कि 9 out of 10 equity F and O trader lose money, मतलब 10 में से 9 जो फ्यूचर और ऑप्शन में ट्रेड करते हैं वो अपना पैसा गंवा देते हैं, अपना पैसा लूज कर देते हैं। 84% ऑफ देम आर मैन, उनमें से 84% आदमी हैं, और 75%, उन 84 में से 75% जो है वो 40 साल के नीचे के हैं। यानी अभी तक सेबी ने 2022 में ये स्टडी की है कि पूरे साल भर के दौरान पूरे साल भर के दौरान मार्केट में 10 में से 9 लोग अपना पैसा गंवा देते हैं। फिलहाल ये मेरा चैनल है, TELEGRAM CHANNEL है, इस चैनल को आप ज्वाइन कर सकते हैं और इसका लिंक मैंने वीडियो के DISCRIPTION में दे दिया। और बहुत से लोग पूछ रहे थे कि सर आप कल क्या लेके गए हैं, तो मैं आपको बता दूं मैंने क्या किया है। मैंने एसबीआई का एक फ्यूचर दस लॉट, एसबीआई के 10 लॉट मैंने बाई किए हैं पाँच सौ चालीस रुपये पे और मार्केट पाँच सौ अस्सी रुपये पे, क्योंकि बजट है, बजट के पहले मार्केट में कुछ उतार चढ़ाव होगा, उसका बेनिफिट लेने के लिए हमने एसबीआई का फ्यूचर 10 लॉट बाई किए हैं पाँच सौ चालीस रुपये पे, जो अभी पाँच सौ पैंतालीस पे क्लोज हुआ है, पिछहत्तर हज़ार रुपये के आसपास प्रॉफिट हो रहा है। और कॉल जो है वो हमने नौ रुपये पे सेल की है और नौ हज़ार आठ सौ पच्चीस रुपये का इसमें लॉस हो रहा है। इसका स्टॉप लॉस मेरा पाँच सौ पैंतीस रुपये है। अगर एसबीआई का फ्यूचर 535 पे आ जाएगा तो मैं इस ट्रेड से निकल जाऊंगा, क्योंकि बहुत से लोग क्या है मेरे को देखकर ट्रेड ले लेते हैं, इसलिए मैं उनको पहले से बता देता हूं कि 535 पे अगर ये स्टॉक आएगा तो मेरे को लगभग लगभग सात आठ हज़ार रुपये का, सात से आठ हज़ार रुपये का प्रॉफिट होगा, मैं निकल जाऊंगा। मैं इसके नीचे वेट नहीं करूंगा, क्योंकि इसके नीचे अगर मार्केट निकला तो फिर 515 तक भी आ सकता है। अगर मार्केट एक दो दिनों में 550 तक भी आ जाएगा तो भी मैं निकलने की कोशिश करूंगा, मैं 580 तक का वेट नहीं करूंगा या लास्ट तक का वेट नहीं करूंगा। अगर मार्केट 550 भी आ गया तब भी मुझे लगभग 2 लाख रुपए का प्रॉफिट हो सकता है। <coughs> तो दोस्तों ये मेरी पोजीशन है जो मैं जनरली आप लोगों को बता देता हूँ। क्रूड ऑयल में मैंने एक लॉट सड़सठ सौ का पुट सेल किया था, वो 9400 है। कल मैं फिर किसी काम में व्यस्त हो गया तो मैं इसको काट नहीं पाया, तो ये होल्ड हो गया है, इसे मुझे कल निकल जाना था। कोई बात नहीं, कल आ, मार्केट जब खुलेगा मंडे को तो मैं इससे निकल जाऊंगा, लेकिन इसको मैं मंडे और ट्यूसडे रखने की कोशिश करूंगा। अगर 535 के आसपास आया तो मैं निकल जाऊंगा, या मार्केट ऊपर गया तो मैं इसको होल्ड करके 1 फरवरी तक रुक सकता हूं। तो ये मेरी पोजीशन थी। इसी के साथ दोस्तों वीडियो समाप्त करता हूं। धन्यवाद।